हेलो दोस्तों, मैं Vikas Malik, आप कैसे हो? मैं उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे Azerbaijan को लेके। जितनी भी इंक्वायरी मेरे पास आती है भाई Azerbaijan को लेके, वो लगभग सबकी सेम ही होती है। अगर हम Student visa पे जाए तो क्या वो Work permit में कन्वर्ट होगा, वहाँ पे Job पॉसिबल है या भाई कितने डॉलर हमको मिलेंगे, तो वो जितने भी डाउट है ना सारे मैं आपको इस वीडियो में क्लियर करके बताऊंगा। मुझे उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगेगी। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को Like, कमेंट, Share, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। काफी बच्चे ये सोचते हैं कि भाई अगर हम Student visa पे जाएंगे ना तो हमें वहाँ Job मिलेगी या नहीं मिलेगी भाई, या हम Student visa पे जाके उसको भाई Work permit में कन्वर्ट करवा ले, तो ऐसी इंक्वायरी रहती है। तो वो मैं बता देता हूँ भाई, अगर आप Student visa पे जाओगे ना, सबसे पहला जो आपका स्टेप होगा Student visa पे आप Azerbaijan जाओगे, बहुत चीपेस्ट प्राइस में आप जा सकते हो Azerbaijan. उसके बाद आपको एक महीने के अंदर कोई Job नहीं मिलेगी भाई। लगभग जब आपकी टीआरसी बन के आ जाएगी ना, टीआरसी का मतलब जो बच्चे यूक्रेन रह के आए होंगे भैया, यूक्रेन से गए होंगे ना, उनको पता है टीआरसी क्या होती है। टेम्परेरी रेजिडेंस कार्ड होता है टीआरसी का मतलब। एडमिशन होने के बाद आपको वो 21 दिन के बाद मिलता है टीआरसी कार्ड। उस टीआरसी कार्ड के बाद ही आप Job कर सकते हो। काफी बच्चे ये पूछते हैं sir student visa Work permit में कन्वर्ट होगा, तो भाई Work permit में कन्वर्ट नहीं हो सकता। Student visa जितने आपको साल का लगभग मिलता है, तो एक साल के बाद ही आप Work permit में कन्वर्ट करवा सकते हो जब आप नई टीआरसी बनवाओगे। जो आपकी टीआरसी बनेगी ना Student visa पे, वो Student visa की ही टीआरसी बनेगी, उस पर आप सिर्फ काम कर सकते हो भाई फुल टाइम। काफी लोग ये पूछते हैं सर Job क्या मिलेगी वहाँ, भाई Job आपके ऊपर होती है। मैक्सिमम जो इंडियन है ना वो टैक्सी चला के ही खुश रहते हैं, क्योंकि टैक्सी में है ना ज्यादा इनकम सोर्स हो जाती है उनकी, ज्यादा इनकम कर लेते हैं। और दूसरी जो डिलीवरी बॉय की होती है ना, जैसे फूड डिलीवरी करते हैं, उनकी Job ज्यादा रहती है Azerbaijan में। अब काफी लोग पूछते हैं सर ट्रक हम चला सकते हैं, भाई ट्रक आप नहीं चला सकते Azerbaijan में, क्योंकि जो Azerbaijan की बॉर्डर है ना वो 2-3 सेंगन देशों से लगता है, तो वहां पे आप ट्रक नहीं चला सकते। यूक्रेन में भी आप ट्रक नहीं चला सकते थे, तो Azerbaijan में भी नहीं चला सकते। आप किसी किसी स्टोर पे काम कर सकते हो या किसी की दुकान पे काम कर सकते हो, ठीक है। मैक्सिमम जो स्टूडेंट होते हैं ना इंडियन, वो अपने भाई टैक्सी ही चलाते हैं। और इनकम की बात कर लेता हूँ भाई, अगर जो बंदा टैक्सी चलाता है ना वो लगभग 700 से 800 डॉलर, अगर आप Salary बेस पे काम करते हो ना तो 700 से 800 डॉलर आपको मिल जाता है। अगर आप अपनी खुद की रेंट पे लेके चलाते हो तो ये इनकम आपकी 1000 से ऊपर चली जाती है। रहने का एक्सपेंस कितना आता है भाई, लगभग ढाई सौ तीन सौ डॉलर का मंथली आपका खर्चा हो जाएगा। Azerbaijan इतना महंगा नहीं है, उसमें आपका 200 डॉलर रेंट और सौ डेढ़ सौ डॉलर आपका खाने पीने का ये खर्चा आता है। और अगर और कंट्रियों से कंपेयर करें Azerbaijan को तो सबसे चीपेस्ट है, यूक्रेन के बाद चीपेस्ट है Azerbaijan.
अगर आपको Work permit लेके जाना होगा ना तो अभी Work permit बंद है। अगर कोई एजेंट आपको Work permit देगा भी ना तो ओपन Work permit आपको दे देगा। वो ओपन Work permit में अगले का काम होगा सिर्फ आपको Azerbaijan में एंट्री करवाना, आपको टीआरसी बना के Job कोई नहीं दिलवाएगा। जो बच्चे यूक्रेन गए थे ना उनको पता है ओपन Work permit क्या होता है। सेम वीजा ही Azerbaijan का है। काफी लोगों की इंक्वायरी आती थी। मैं उम्मीद करता हूँ भाई जितने भी आपके सवाल होंगे भाई वो सारे इस वीडियो में क्लियर हो चुके होंगे। इसके बाद जो वीडियो बनाऊंगा ना मैं वो यूक्रेन के ऊपर बनाऊंगा। यूक्रेन की भी काफी इंक्वायरी मेरे पास आती है। तो अभी ये Azerbaijan के लिए थी ये वीडियो। अगर भाई आपको अच्छी लगी हो वीडियो तो please like comment share channel को सब्सक्राइब जरूर कर देना। Thank you.